लोग सोचते हैं कि रिष्टे का मतलब सिर्फ प्यार होता है, नहीं, रिष्टों में बहुत सारा मैनेजमेंट करना पड़ता है, अगर आप इनको मैनेज नहीं करते तो वो मर जाएंगे मैं आपको एक चाबी देना चाता हूँ, जिससे आप बिना किसी की मदद के अपनी भावनाओं को मीठा बना सकते हैं, क्या आप इंट्रेस्टेड हैं? ये एक बटन जैसा है, आप किसी से मिलते हैं, आपको प्यार होता है, फिर आप कहते हैं, नहीं, ये सही इंसान नहीं है, फिर आपको किसी और से प्यार होता है, तो सच्चा प्यार क्या होता है? और क्या सच्चा प्यार सही में दो या तीन बार हो सकता है? मैं इसे समझना देखिए एक चीज होती है प्यार और एक चीज होती है रिष्टा ठीक है? रिष्टा दो लोगों के बीच होता है वो एक अलग चीज है ये एक तरह का लेंदेन है बिल्कुल अलग किस तरका रिष्टा? दुर्भाग्य से आज अगर आप रिष्टा शब्द कहें तो लोग शरीर पर आधारित संबंदों के बारे में ही सोचते हैं नहीं, अगर आपका एक भाई या बहन है, आपका उनके साथ भी रिष्टा है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि यह शरीर पर आधारित है आपके माता पिता हैं, आपका उनके साथ संबंद है आपके दोस्त हैं, आपका उनके साथ भी रिष्टा है आपके आसपास ये रेडियो वाले लोग हैं, आपका उनके साथ एक रिष्टा है आप जिन लोगों से बातें करती हैं, आपका उनके साथ भी एक रिष्टा है तो ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ शरीर पर आधरित संबंधों को ही रिष्टा या रिलेशन्शिप कहा जाए पर दुर्भागी से ये पीड़ी शब्द का यही मतलब लगा रही है जब हम बड़े हो रहे थे तो इसका वैसे इस्तेमाल नहीं किया जाता था पर आज एक रिष्टे की बात हो तो लोग सोचते हैं आपका शारीर रिष्टा है बिल्कुल तो रिष्टा एक अलग मामला है क्योंकि इसमें दो या तीन या दस लोग शामिल होते हैं फिलहाल यहां आप सभी में एक तरह का रिष्टा है ये एक किसी रिष्टे से जुड़े हुए लोगों का एक ग्रूप है परिवार भी हापस में संबंद रखने वाले लोगों का एक समू है तो ये एक लेंदेन का मामला है लेंदेन अच्छे से चल सकते हैं, बिगड़ भी सकते हैं कैसा भी लेंदेन हो चाहे वो कितनी भी सभिता से बनाया गया हो कभी-कभी वो बिगड़ जाता है कभी-कभी ये बहुत बढ़िया चलता है अगर लेंदेन केवल दो ही लोगों के बीच हो, तो भी बाकी की दुनिया किसी ना किसी तरह से उस लेंदेन में हिस्सा लेती ही है कई बार, इंसानी रिष्टे दो लोगों की वज़े से नहीं, कहीं और मौजूद किसी तीसरे चौथे इंसान की वज़े से टूट जाते हैं, जो उसके साथ कुछ कर देता है, ठीक है, तो ये चीजें होती हैं, पर अब प्यार की बात है, आईए प्यार को रिष्टे से अलग करते हैं, प्यार वो है जो आपके भीतर होता है, रिष्टा एक ऐसी चीज है जो आप दुनिया में करते हैं, आप दुनिया में जो भी करते हैं, उस पर हमेशा कई ताकतें असर डालती हैं, दुनिया में हम जो भी लेंदेन करते हैं, वो कई सच्चाईयों पर निर्भर करत जब आप दुनिया में शामिल होते हैं, तो कुछ सही होता है, कुछ सही नहीं हो पाता, क्योंकि कई तरह की चीज़े मैनेज करनी पड़ती हैं. लोग सोचते हैं, रिष्टे मतलब सिर्फ प्यार, नहीं. रिष्टे में बहुत सारा मैनेजमेंट करना पड़ता है. अगर आप उसे मैनेज नहीं करेंगे, ये मर जाएगा. अगर आपने इसे मैनेज न किया, टकराव हो जाएगा. पर प्यार वो हैं, जो आपके भीतर होता है. प्यार बाहरी ताकतों के अधीन नहीं है. पर दुर्भाग इसे, आज लोग इसे वैसा ही होने दे रहे हैं. पर असल में, आपके अंदर जो होता है, आपके एमोशन की मिठास, किसी दूसरे को तै नहीं करनी चाहिए है, न? आपके भीतर जो होता है, उसे आपको तै करना चाहिए. दुनिया में जो चीजे होती हैं, आप वो सब तै नहीं कर सकते. आपके कुछ भूमिका है, पर दुनिया में कितने सारे लोगों की उसमें भूमिका हैं. पर अगर दो लोग भी हैं, तो दूसरे व्यक्ति की भी उसमें 50% भूमिका है. तो वो इसे कैसे लेंगे, क्या होगा, क्या हालात हैं, तरह तरह की चीज़ें है पर आपके भीतर जो होता है, वो वैसे ही होना चाहिए जैसे आप चाहते हैं तो जिसे आप प्यार कहते हैं, वो एक ऐसी चीज़ है जो आपके भीतर होती है पर दुर्भागे से लोगोंने आपको बताया है love is in the air, प्यार हवा में है यानि कि वो प्रदूशित हवा है ये जरूर दिल्ली की बात होगी दिल्ली में भी इन दिनों साफ हवा है मुझे बताय जा रहा है मुझे तो यही बताय जा रहा है अलागे मैं कुछ समय से वहां गया नहीं हूँ तो प्यार हवा में नहीं है ये कुछ ऐसा है जो आपके भीतर हो रहा है तो आपकी भावनाओं ने मधर रूप ले लिया है वज़ा चाहे जो भी हो तो अब आप बाहरी मदद का उप्योग कर रहे हैं आप दूसरे व्यक्ति का उप्योग एक चाबी की तरह कर रहे हैं और अपनी भावनाओं को मधर बना रहे हैं मैं आपको एक चाबी देना चाहता हूँ जिससे आप बिना किसी की मदद के अपनी भावनाओं को मीठा बना सकते हैं यह आप इंट्रेस्टिड हैं क्यों नहीं? हाँ? बिल्कुल, बिल्कुल ताकि आप अपनी भावनाओं को हमेशा स्वीट रखें और चाबी आपके हाथ में हो अगर आपने किसी और को चाबी दे दी तो आपको केवल चिंता होगी क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा जादतर love affair ऐसे ही होते हैं केवल पहले कुछ दिन खुशी उसके बाद सिर्फ चिंता कुछ बिल्कुल लाफद बन जाते हैं, ठीक है? यह इस पर है कि दूसरे में कितनी समझ है पर मूल रूप से आपके भीतर जो होता है उसे आपको ही तै करना चाहिए दुनिया में आपके आसपास क्या होता है यह कभी भी आपके द्वारा पूरी तरह से तै नहीं किया जा सकता यह सबी को समझना चाहिए आप कभी भी, कभी भी खुद पूरी तरह से ये तह नहीं कर सकते कि आपके आसपास क्या होगा अगर सिर्फ दो लोग हों तो भी आप ये तह नहीं कर सकते क्योंकि दूसरा अपनी अलग चीज़ें करेगा अगर किसी और के पास इसकी चाबी है आपके पास नहीं कभी वो इसे खोलेंगे, कभी वो इसे बंद कर देंगे और चाबी फेंक देंगे तब आप कहते हैं प्यार एक आफ़त है, प्यार कोई आफ़त नहीं है रिष्टे हमेशा दुर्भाग इसे एक आफ़त बन सकते हैं पर ज़रूरी नहीं है कि उन्हें ऐसा समझा जाए बस इतना है कि कभी-कभी इनसानी रिष्टे कारगर नहीं होते ज़रूरी नहीं है कि एक आदमी और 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 औरत के बीच का रिष्टा कारगर नहीं होता बहनों के बीच का रिष्टा कारगर नहीं होता पर दोस्तों के बीच के रिष्टेकार करनी होते, क्या ये सच नहीं है, कितनी तरीकों से ये काम नहीं करता। पर अब, जब आपके मन में ये बेसिर पैर का विचार है, कि किसी और को आपके अंदर नीठी भावनाएं पैदा करनी चाहिए, तब आप पक्का उस इनसान को सजा देंगे, पक्का वो इनसान कल सुबह गायब हो जाएगा, तो आपको ये समझना चाहिए, कि प्यार पर आपका अधिकार है, आपको प्यार से भराऊना चाहिए, क्या फर्क पड़ता है, कोई हो, कोई ना हो, क्या फर्क पड़ता है, आपकी भावनाओं का मधर होना उसके खिलने के लिए बहुत जरूरी है जो खुद आप है अगर आप अपनी बुद्धी को बढ़ाना चाहते हैं अगर आप अपनी काबिलियत को बढ़ाना चाहते हैं अगर आप दुनिया में सबसे असरदार तरीके से काम करना चाहते हैं तो आपकी भावनाएं हमेशा मधुरोनी चाहिए.